नमस्कार बच्चों, आज मैं वंदना अरोड़ा आपके समक्ष कक्षा आठवीं के पाठ तीन, BUS KI YATRA को लेकर उपस्थित हुई हूँ। इस पाठ के जाने माने लेखक हैं हरिशंकर परसाई जी, जिनका जन्म 22 अगस्त 1924 को हुआ तथा इनका स्वर्गवास 10 अगस्त उन्नीस को हुआ। इनका जन्म मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले में हुआ। ये एक ऐसे रचनाकार थे जिन्होंने व्यंग पर अपनी रचनाओं को रचा। इन्होंने व्यंग की वि, को विधा का रूप दिलवाने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई तथा इनकी एक प्रमुख पत्रिका थी वसुधा। इन्होंने हल्के फुल्के मनोरंजन के साथ व्यंग को समाज के सामने रखा और सामाजिक विषयों पर व्यंग करते हुए समाज से प्रश्न पूछे। तो यह पाठ भी इसी के संदर्भ में है, इसी को, इसी विधा को आगे बढ़ाते हुए है। तो आइए पढ़ते हैं इस पाठ के बारे में। हम पाँचों मित्रों ने तय किया कि शाम चार बजे की बस से चलें। पन्ना से इसी कंपनी की बस सतना के लिए घंटे भर बाद मिलती है, जो जबलपुर की ट्रेन मिला देती है। सुबह घर पहुँच जाएँगे। हम में से दो को सुबह काम पर हाजिर होना था, इसलिए वापसी का यही रास्ता अपनाना जरूरी था। लोगों ने सलाह दी कि समझदार आदमी इस शाम वाली बस से सफर नहीं करते। क्या रास्ते में डाकू मिलते हैं? नहीं, बस डाकिन है। तो दोस्तों, ये पाँच मित्र थे, इन्होंने ये निश्चित किया कि हम शाम वाली बस से चलेंगे घूमने। इन्होंने पन्ना से जाना था सतना तक और उसकी बस जो थी वो एक घंटे के बाद मिलती थी और आगे इन्होंने जबलपुर की ट्रेन लेनी थी। और इन्होंने सोचा कि यही जो यात्रा है, यही जो हमारा रास्ता है, यही उचित है, पन्ना से सतना तक बस पे जाना और फिर जबलपुर की ट्रेन पर बैठकर घूमकर वापस अपने घर आ जाना। क्योंकि इनमें से लोग नौकरी भी करते थे तो उनको सुबह अपने काम पर जाना था, तो सबने सोचा कि यही जो रास्ता है यही एक उचित रास्ता है, हम इसी रास्ते के द्वारा जाएँगे। पर लोगों ने इनको क्या सलाह दी? लोग बस के बारे में जानते थे। लोगों ने सलाह दी कि जो समझदार आदमी होते हैं शाम वाली बस से सफर नहीं करते। तो उन्होंने हँसते हुए पूछा उन पाँचों दोस्तों ने, क्यों रास्ते में डाकू मिलते हैं? तो जिन व्यक्तियों ने इनको समझाया उन्होंने कहा, नहीं नहीं, डाकू नहीं मिलते, ये बस ही डाकिन है, यानी कि ये बस ही डाकू के समान है। उन्होंने ऐसा क्यों कहा होगा? क्योंकि वो बस की स्थिति को जानते थे। देखिए, अगर हमें इस प्रकार की बस में सफर करना पड़े तो निस्संदेह यह हमें डाकू की तरह ही लगेगी, ठग लेगी, कभी भी हमें रास्ते में धोखा दे देगी। तो इसलिए उन्होंने इस बस को डाकिन कहा।
बस की को देखा तो श्रद्धा उमड़ पड़ी। खूब वयोवृद्ध थी। वयोवृद्ध मतलब बहुत बूढ़ी स्त्री के समान थी। सदियों के अनुभव के निशान लिए हुई थी। जिस प्रकार हमारे बुज़ुर्ग जो होते हैं, वो सुख दुख सब तरीके के जीवन के अनुभवों को अपने जीवन में ग्रहण करते हैं, उसी प्रकार भी इस बस की अवस्था को देखकर लग रहा था मानो इस बस ने सारे अनुभव ले रखे हों, सारे दुख सुख अपने जीवन में अपने ऊपर लिए हुए हों। लोग इसलिए इसे सफ़र नहीं करना चाहते कि वयोवृद्धा में इसको कष्ट होगा। यह बस पूजा के योग्य थी, उस पर सवार कैसे किया जा सकता था। अब जब इन पाँचों दोस्तों ने इस बूढ़ी सी बस को देखा तो इन्होंने सोचा कि अगर हम इस बूढ़ी सी बस पर सफ़र करेंगे, यात्रा करेंगे इसमें, तो इस को बहुत कष्ट होगा। जिस प्रकार हम एक बुज़ुर्ग औरत को अगर कोई काम बता दें और उससे वह काम ना हो तो हमें उस पर दया आ जाती है कि इससे काम नहीं हो रहा, हमने बेकार ही इसको ये काम बता दिया, बेकार ही उसको ये कष्ट दिया। इसी प्रकार ये पाँचों दोस्त भी जो थे, ये इस बस को कोई कष्ट नहीं देना चाहते थे। जिस प्रकार हमारे बड़े जो बुज़ुर्ग होते हैं वो पूजा के योग्य होते हैं, उसी प्रकार यह बस भी केवल पूजा के योग्य थी। उन्होंने सोचा कि इस पर सवारी कैसे की जा सकती है, इसकी तो केवल पूजा की जानी चाहिए या सेवा की जानी चाहिए, जिस प्रकार हम अपने बड़ों की सेवा करते हैं। बस कंपनी का एक हिस्सेदार भी उसी बस में जा रहे थे। हमने उनसे पूछा कि यह बस चलती भी है? वह बोले, चलती क्यों नहीं है जी, अभी चलेगी। हमने कहा, वही तो हम देखना चाहते हैं कि यह अपने आप चलती है यह है। हाँ जी, और कैसे चलेगी? तो इन उस बस कंपनी का एक हिस्सेदार था जो उस बस में सफ़र कर रहा था, यात्रा करना चाह रहा था। तो सभी दोस्त उनको जानते थे। उन्होंने हिस्सेदार साहब से मस्ती करते हुए पूछा कि क्या यह बस चलती है? तो हिस्सेदार साहब, हिस्सेदार ने जवाब दिया कि हाँ हाँ, चलती क्यों नहीं है। उन्होंने जान के चुटकी लेते हुए पूछा, क्या यह अपने आप चलती है? तो हिस्सेदार साहब ने थोड़ा सा अचंभित होकर, थोड़ा सा हैरानी से कहा कि हाँ, और अपने आप नहीं चलेगी तो कैसे चलेगी? गजब हो गया, ऐसी बस भी अपने आप चलती है। अब उन पाँचों दोस्तों ने एक व्यंग किया, एक कटाक्ष किया कि गजब है, यानी कि हैरानी है कि इस तरीके की बस जिसकी दशा इतनी खराब है, क्या यह अपने आप चल सकती है? हम आगा पीछा करने लगे। डॉक्टर मित्र ने कहा, डरो मत, चलो, बस अनुभवी है, नई नवेली बसों से ज़्यादा विश्वसनीय है, हमें बेटों की तरह प्यार से गोद में लेकर चलेगी। आ, तो सब आगा पीछा करने लगे, आगे पीछे होने लगे, इधर उधर होने लगे। तो उनमें से एक मित्र जो था वो डॉक्टर था पाँचों में से। उसने कहा, डरो मत, चलो, यह बस अनुभवी है, यानी कि इसको बहुत ज़्यादा अनुभव है जीवन का, नई नवेली बसों से ज़्यादा विश्वास के लायक है।
तो विश्वसनीय मतलब विश्वास के लायक। नई नवेली बसों से ज़्यादा विश्वसनीय है, जिस प्रकार जिस प्रकार कोई नई चीज़ हो उस पर हम इतना जल्दी विश्वास नहीं कर सकते, पता नहीं वो कब बीच रास्ते में खराब हो जाए। तो उसने कहा हमें बेटों की तरह लेकर प्यार से गोद में चलेगी, जिस प्रकार हमारे माता पिता हम पर कोई कष्ट नहीं आने देते, चाहे उन्हें कष्ट खुद क्यों ना सहन करने पड़े, पर वह अपने बच्चों पर कोई संकट नहीं आने देते। उसी प्रकार यह बस भी उनको, उसने डॉक्टर मित्र ने कहा कि यह बस भी हमें हमारे माता पिता की तरह प्यार से गोद में लेकर चलेगी, नई पीढ़ी की तरह नहीं जो थोड़ा सा संकट आने पर घबरा जाती है। तो उसने यहाँ पे कटाक्ष किया, यहाँ पे नई नवेली बसों से मतलब उसका था नई नई नवेली बस कहा तो उसने नई नवेली बस के लिए था, परंतु इन्होंने एक इशारा भी किया नई पीढ़ी की तरफ जो जरा सा संकट आने पर घबरा जाती है। और पुरानी बस के लिए उसने यह कहा कि वह अनुभवी वृद्ध औरत की तरह है और उस पर ज्यादा विश्वास किया जा सकता है क्योंकि वो किसी भी संकट को देखकर घबराएगी नहीं। हम बैठ गए। जो छोड़ने आए थे वे इस तरह बस को देख रहे थे जैसे अंतिम विदाई दे रहे हों। उनकी आंखों आंखें कह रही थीं कि आना जाना तो लगा ही रहता है, आया है सो जाएगा, राजा रंग फकीर, आदमी को कूच करने के लिए एक निमित्त चाहिए। तो सब जो लोग थे वो बस में बैठ गए। इतना कहने पर जब डॉक्टर साहब ने उनको तसल्ली दिलवाई तो सब बैठ गए बस में। पर जो लोग उनको छोड़ने आए थे वो उनको इस तरीके से देख रहे थे बस की हालत को देखकर कि अगर इस बस में सफर करेंगे तो शायद ये अंतिम, इनकी अंतिम सफर हो, शायद इसके बाद हमें इनको देखने का मौका ना मिले और इनकी मृत्यु हो जाए। तो वो इस प्रकार विदाई दे रहे थे जैसे वो उनको अंतिम विदाई दे रहे हों। उनकी आंखें कह रही थी, उनकी आंखें मानो ये कह रही हों जो विदाई देने आए हों कि जो जिस इंसान ने इस जीवन में जन्म लिया है उसको इस संसार से जाना तो पड़ेगा, चाहे वो राजा हो, चाहे वो रंक मतलब गरीब हो, चाहे वो फकीर हो यानी कि मांगने वाला हो। जिस इंसान ने इस जीवन में जन्म लिया है उसे इस जीवन से जाना तो पड़ेगा। उनकी आंखें मानो ऐसे कह रही थी कोई बात नहीं, जाओ जाओ, अगर आप तुम चले भी जाओगे तो हमें कोई हैरानी नहीं होगी इस प्रकार की बस में। तो उन्होंने इस, उनकी आंखें इस प्रकार का संकेत दे रही थी कि आदमी को इस संसार से जाने के लिए, कूच करने के लिए मतलब छोड़ के जाने के लिए कोई ना कोई निमित्त यानी कि कारण तो होना चाहिए कि जब इंसान जब की जब मृत्यु होती है तो किसी ना किसी कारण से, कई बार बीमारी से मर जाता है तो कभी किसी दुर्घटना से मर जाता है, तो कहीं मृत्यु का कोई ना कोई कारण बन जाता है। तो उन्होंने, उनकी आंखें इस प्रकार इशारा कर रही थी मानो ये बस उनके लिए अंतिम यात्रा लेकर आई हो और यही उनकी मृत्यु का कारण होगी। इंजन सचमुच स्टार्ट हो गया, जैसे ऐसा जैसे सारी बस ही इंजन हो और हम उस इंजन के भीतर बैठे हों। कांच बहुत कम बचे थे, जो बचे थे उनसे हमें बचना था। हम फौरन खिड़की से दूर सरक गए। इंजन चल रहा था, हमें लग रहा था कि हमारी सीट के नीचे इंजन है।
बच्चों, जिस प्रकार सरकारी जो नीतियाँ होती हैं उस पर इन्होंने कटाक्ष किया है हरिशंकर परसाई जी ने कि सरकार की जो चीज़ें हैं वो लोग उनका ध्यान नहीं देते। वो लोग जो चीज़ खराब हो रही है उसको उसी अवस्था में रहने देते हैं, उसका, उसको मरम्मत नहीं कराते, उसको ठीक नहीं कराते। तो उन्होंने सरकारी नीतियों की तरफ़ कटाक्ष किया है। इंजन सचमुच में स्टार्ट हो गया था, शुरू हो गया था इंजन, और उस इंजन का शोर इतना था कि सबको लग रहा था जैसे इंजन स्टार्ट नहीं हुआ बल्कि सारी बस ही इंजन बन गई है, क्योंकि उसका शोर बहुत ज़्यादा था। और कांच जो थे खिड़कियों में जो कांच लगे हुए थे वो भी बहुत कम बचे थे, और जो बचे थे उनसे इन सब पाँच मित्रों को बचना था, इसलिए वो थोड़ा सा दूर होकर उससे अपनी सीट से थोड़ा सा दूर होकर बैठ गए, ताकि बस में जब चले और वो उबड़ खाबड़ रास्ते की ओर जाए तो ऐसा ना हो कि बाकी के कांच भी उनके ऊपर आकर गिर जाएँ। तो सबको लग रहा था हमारी सीट के नीचे ही इंजन है, क्योंकि उसका इंजन का शोर ही इतना ज़्यादा था। सारी बस झंझनाने लगी थी। बस सचमुच चल पड़ी और हमें लगा कि यह गांधी जी के असहयोग और सविनय अवज्ञा आंदोलन के वक्त अवश्य जवान रही होगी। उसे ट्रेनिंग मिल चुकी थी। हर हिस्सा दूसरे हिस्से से असहयोग कर रहा था। पूरी बस सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौर से गुजर रही थी। सीट की बॉडी से असहयोग चल रहा था। कभी लगता था सीट बॉडी को छोड़कर आगे निकल गई है, कभी लगता था सीट को छोड़कर बॉडी आगे भागी जा रही है। आठ दस मील चलने पर सब भेदभाव मिट गए। यह समझ में नहीं आता था कि सीट पर हम बैठे हैं या हम सीट सीट हम पर बैठी है। तो अब जब इंजन स्टार्ट हो गया तो बस सचमुच चल पड़ी, और वो बस इतनी पुरानी थी, आपको याद पता है इस बात का कि हमारा देश 200 वर्षों तक अंग्रेज़ों का गुलाम रहा है। पर गांधी जी और हमारे और कई नेता, सुभाष चंद्र बोस इत्यादि जितने भी नेता हुए हैं, इन लोगों ने अपनी क्रांतियों के द्वारा भारत के लोगों को इकट्ठा किया, भारत की युवा पीढ़ी को इकट्ठा किया और अंग्रेज़ों के खिलाफ समय समय पर ये आंदोलन छेड़ते रहे, क्रांति छेड़ते रहे। तो गांधी जी ने भी कई आंदोलन और कई क्रांति क्रांतियों में भाग लिया, जिसमें से असहयोग आंदोलन उनका क्रांति का एक हिस्सा था, सविनय अवज्ञा आंदोलन यह भी उनकी क्रांति का एक हिस्सा था। तो सबको लग रहा था कि ये बस उस जमाने की है जब गांधी जी ने अंग्रेज़ों के खिलाफ क्रांति छेड़ी थी। उस समय ये बस उस समय की है, तो उस समय में ये अवश्य जवान होगी। सबने सोचा कि इस बस को ट्रेनिंग मिल चुकी है, पर हर हिस्सा दूसरे हिस्से से असहयोग कर रहा था। पर बस की हालत को देखकर नहीं लगता था, क्योंकि हर हिस्सा जो था, जैसे इंजन की बात हमने अभी ऊपर की, तो इंजन जो है वो इतना शोर कर रहा था तो सबको लग रहा था कि उनकी सीट के नीचे ही इंजन है। तो हर हिस्सा दूसरे इस हिस्से से असहयोग कर रहा था, मतलब सहयोग नहीं कर रहा था, कॉपरेट नहीं कर रहा था।
पूरी बस ऐसा लग रही थी जैसे सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौर से गुजर रही हो, उस समय में, उस समय की उनको याद होकर आ गई। सीट का बॉडी से, पूरी बॉडी से इस बस की सहयोग चल रहा था। कभी लगता था सीट बॉडी को छोड़कर भाग जाएगी, जिस सीट पर वो बैठे थे, कभी उनको लगता था ये ऐसा ना हो कि बस चले और ये आगे आगे भाग जाए सीट अपनी जगह से। और कभी लगता था कि सीट को छोड़कर बॉडी आगे भाग जाएगी। कभी लगता था बस का अगला हिस्सा आगे निकल जाएगा और सीटें हमारी पीछे ही रह जाएँगी। आठ दस मील चलने पर सब भेदभाव मिट गए, क्योंकि बस चल रही थी तो अब किसी के मन में कोई शंका नहीं थी। सब थोड़े से निश्चिंत होकर तसल्ली से बैठ गए। उन्होंने लग, उनको लगा कि यह बस ठीक है, हम बेकार ही चिंता कर रहे थे। पर सबको समझ नहीं आ रहा था कि वो सीट पर बैठे हैं या सीट उन पर बैठी हुई है। एकाएक बस रुक गई। एकाएक मतलब अचानक। अचानक जो थी वो बस रुक गई। मालूम हुआ कि पेट्रोल की टंकी में छेद हो गया है। क्यों रुकी? क्योंकि पेट्रोल की टंकी में छेद हो गया था। ड्राइवर ने बाल्टी में पेट्रोल निकालकर उसे बगल में रखा और नली डालकर इंजन में भेजने लगा। अब मैं उम्मीद कर रहा था कि थोड़ी देर बाद बस कंपनी के हिस्सेदार इंजन को निकालकर गोद में रख लेंगे और उसे नली से पेट्रोल पिलाएँगे जैसे माँ बच्चे के मुँह में दूध की शीशी लगाती है। तो बच्चों, बस जो थी पेट्रोल की टंकी में छेद होने के कारण रुक गई। अब ड्राइवर ने क्या किया? ड्राइवर ने सोचा पेट्रोल कहीं खत्म हो गया तो बस तो पेट्रोल के बिना चलेगी नहीं। उसने क्या किया, एक बाल्टी उठाई और बाल्टी के अंदर सारा पेट्रोल जो इंजन से लीक हो रहा था, जो लीक हो रहा था पेट्रोल की टंकी से, उसको उसमें बाल्टी में भर लिया और उसको इकट्ठा करके इंजन में भेजने लगा। किस प्रकार भेजने लगा? उसने एक पाइप लगाई बाल्टी के अंदर और एक पाइप की नली का सिरा जो था वो उसने इंजन के अंदर छोड़ दिया। और सबको देखकर ऐसे लग रहा था जैसे एक छोटा बच्चा जब रोता है और माँ उसके मुँह में दूध की बोतल लगा देती है, वो चुप हो जाता है। उसी प्रकार सबको ऐसा लग रहा था मानो जो बस कंपनी के जो हिस्सेदार हैं वो उसके अंदर जिस प्रकार एक बच्चे को शीशी से दूध पिलाया जाता है, वो इस प्रकार इंजन को पेट्रोल पिलाने की कोशिश कर रहे हैं जैसे एक छोटे बच्चे को दूध पिलाया जाता है, ताकि वो चुप रहे, शांत रहे और चलता रहे, किसी को कोई तकलीफ ना हो। बस की रफ्तार अब 10-15 मील हो गई थी। मुझे इसके किसी हिस्से पर भरोसा नहीं था। ब्रेक फेल हो सकता था, स्टीयरिंग टूट सकता था। तो अब जो थे, जो लोग उसमें बैठे थे, उनको इस पर बस पर बिल्कुल भरोसा नहीं था। दस पन दस बीस मील उसकी स्पीड रही थी, पर उनको ये लगता था कि कभी भी ब्रेक फेल हो सकती है, स्टीयरिंग टूट सकता है, इसका बस पर कोई विश्वास नहीं किया जा सकता। प्रकृति के दृश्य बहुत लुभावने थे। दोनों तरफ हरे भरे पेड़ थे। जिस तरह पक्षी बैठे थे। मैं हर पेड़ को अपना दुश्मन समझ रहा था। एक जो भी पेड़ आता, डर लगता था कि बस इससे टकराएगी। वह निकल जाता तो दूसरे पेड़ का इंतज़ार करता। झील दिखती तो सोचता बस इसमें अभी गोता लगाएगी, इनकी डुबकी लगाएगी। तो एक तो बस के ऊपर लोगों को भरोसा नहीं था, उनको लग रहा था कभी भी बस का ब्रेक फेल हो सकता है, स्टेयरिंग टूट सकता है। तो उसने अपना ध्यान बटाने के लिए जान के बाहर की ओर बस से देखना शुरू किया। जब उन्होंने बस से बाहर की ओर देखना शुरू किया तो उनको प्रकृति के सुंदर सुंदर दृश्य नज़र आने लगे। तो जो भी पेड़ आता, सबको लेखक को यही लगता कि शायद अब ये बस जो है इससे टकरा जाएगी और हम दुर्घटनाग्रस्त हो जाएगी और हमारा एक्सीडेंट हो जाएगा। जब वो एक पेड़ निकल जाता तो लेखक जो था वो दूसरे पेड़ का इंतज़ार करता। झील दिखती तो उसको लगता कि बस इसमें अभी डुबकी लगा देगी, यानी कि बस इसमें अभी डूब जाएगी। एकाएक बस फिर रुक गई। एकाएक मतलब मैंने आपको बताया था ना, अचानक। ड्राइवर ने तरह तरह की तरकीबें तरकीबें यानी कि उपाय उपाय किए, पर वह बस नहीं चली। बस जब दोबारा रुकी तो फिर वह दोबारा से नहीं चली। उसने कई सारी उपाय अपनाए, कई सारे तरीके अपनाए। सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हो गया था। अब यह आंदोलन क्रांति की शुरुआत हो गई थी। जब हमने क्रांति की शुरुआत की तो हमने क्रांतियों को उस स्तर पर ले गए कि हमने गांधी जी की क्रांतियों के द्वारा ही हमने अपनी आज़ादी को प्राप्त किया। अब क्या था, कंपनी के हिस्सेदार कह रहे थे बस तो फ़र्स्ट क्लास है, यह तो इत्तेफाक है, इत्तेफाक की बात है। इत्तेफाक का मतलब होता है संयोग, कि ये तो संयोग की बात है कि ये बस रुक गई है। हैरानी की बात यह है कि बस इतनी खराब दशा में थी, फिर भी बस का ड्राइवर उसकी बेइज्जती नहीं कर रहा था, उसका, उसकी इंसल्ट नहीं कर रहा था, उसका अपमान नहीं कर रहा था। वो तो कह रहा था कह रहा था कि बस तो फ़र्स्ट क्लास है। जिस प्रकार एक बच्चे में कितनी भी कमियाँ क्यों ना हो, उसके माता पिता उसको कभी बुरा नहीं कहते। उसी प्रकार इस बस के जो चालक थे, ड्राइवर जो थे, वे भी अपनी बस को खराब नहीं कह रहे थे। बस के हिस्सेदार उसको अच्छा ही बता रहे थे। क्षीण चांदनी में वृक्षों की छाया के नीचे वह बस बड़ी दयनीय लग रही थी। क्षीण होता है मध्यम। चाँद की थोड़ी थोड़ी रोशनी में वृक्षों की छाया के नीचे वो बस बहुत बड़ी ही दयनीय, बड़ी ही दया के योग्य लग रही थी। ऐसा लग रहा था जब चाँद की मध्यम सी रोशनी उस पर पड़ रही थी तो उस बस पर हमें बहुत दया आ रही थी, उस बस पर बहुत श्रद्धा उमड़ रही थी उसके लिए। लगता था जैसे कोई वृद्धा थककर बैठ गई हो। उसको देखकर उनको क्या लग रहा था, जैसे कोई बूढ़ी औरत बहुत ज्यादा चल नहीं पा रही है और वो थककर बैठ गई है। हमें गलानी हो रही थी, गलानी मतलब हमें शर्मिंदगी हो रही थी, हमें शर्म आ रही थी कि बेचारी पर लदकर हम चले आ रहे हैं। हमें शर्म आ रही थी कि बस इतनी बूढ़ी हो गई है और हमने इस पे अत्यधिक बोझ डाल रखा है। कहीं इसका प्राणांत, ये शब्द दो शब्दों से बना है, प्राण प्लस अंत, अर्थात प्राणों का अंत, अर्थात मृत्यु। अगर इसका प्राणांत हो गया तो इस बियाबान में हमें इसकी अंत्येष्टि करनी पड़ेगी। उनको लग रहा था अगर इस इस बस की मृत्यु हो गई, यानी कि इस बस ने जवाब दे दिया, तो बियाबान यानी कि सुनसान, इस सुनसान से जंगल में हमें इसकी अंत्येष्टि मतलब दाह कर्म करना पड़ेगा, हमें इसको यहीं पर जलाकर जाना पड़ेगा। अंतिम मृत्यु के बाद जो अंतिम क्रियाक्रम होता है उसको अंत्येष्टि बोलते हैं। हिस्सेदार साहब ने इंजन खोला और कुछ सुधारा। बस आगे चली और उसकी चाल अब कम हो गई थी। हिस्सेदार साहब ने उसके इंजन में कुछ ठुकपक की और फिर बस फिर से चल पड़ी, पर अब उसकी स्पीड जो थी वो कम हो गई थी। धीरे धीरे वृद्धा की आँखों की ज्योति जाने लगी। धीरे धीरे उस बस की जो हेडलाइट्स थी वो बंद होने लगी। चांदनी में रास्ता टटोलकर वह रेंग रही थी। फिर भी चाँद की रोशनी में वो रास्ता ढूंढकर जैसे थोड़ी सी रोशनी आ रही है और उसमें हम चलने लग जाएँ, तो इसी प्रकार ये बस भी रेंग रही थी। आगे या पीछे से कोई गाड़ी आती दिखती तो वह एकदम किनारे खड़ी हो जाती और कहती कहती, निकल जाओ बेटी, अपनी तो उम्र नहीं रही। जिस प्रकार एक हम कहीं मान लीजिए पहाड़ी रास्ते पे जा रहे हों, एक बूढ़ी औरत से ज़्यादा ना चला जाए और वो साइड हो जाए और बाकी आने जाने वालों को कहे कि तुम निकल जाओ, मेरी तो अभी उम्र नहीं है, मैं इतनी तेज नहीं चल सकती। इसी प्रकार ये बस भी एक साइड में खड़ी हो जाती और जितनी गाड़ियाँ पीछे से आती उन सबको कहती कि तुम निकल जाओ, मेरी अब उम्र नहीं रही। एक पुलिया के ऊपर पहुँचे ही थे कि एक टायर फिस करके बैठ गया। अब ये एक फ्लाईओवर पर, पुलिया मतलब फ्लाईओवर पुल पर पहुँचे थे कि टायर फिस होकर बैठ गया। वह बहुत ज़ोर से हिलकर थम गई। अगर स्पीड में होती तो वो उछलकर नाले में गिर जाती। अगर वो बहुत स्पीड से चल रही होती तो नाले में गिर जाती, क्योंकि बस एकदम का जो टायर था वो एकदम पंचर हो गया। मैंने उस कंपनी के हिस्सेदार की तरफ़ पहली बार श्रद्धा भाव से देखा। वह टायरों की हालत जानते हैं, फिर भी जान हथेली पर लेकर इस बस में सफ़र कर रहे हैं। वो हैरान थे, सब लोग हैरान थे कि बस का हिस्सेदार इस बस की हालत को जानता है, जबकि चालक का काम क्या होता है कि वो सारी सवारियों की सुरक्षा की ज़िम्मेदारी अपने ऊपर ले। पर ये बड़े अजीब से थे कि बस की हालत जानते थे और टायरों की हालत भी जानते थे, फिर भी जान हथेली पर लेकर मतलब प्राणों को, प्राणों का संकट लेकर इस बस में सफ़र कर रहे थे। अब खुद ही नहीं कर रहे थे, लोगों से भी उनमें सफ़र करवा रहे थे। उत्सर्ग की ऐसी भावना दुर्लभ है। उनके उत्साह की, उनके साहस की ऐसी भावना दुर्लभ मतलब बड़ी मुश्किल से देखने को मिलती है, बड़ी मुश्किल से ऐसे लोगों में देखने को मिलती है।
सोचा इस आदमी के साहस और बलिदान की भावना का सही उपयोग नहीं हो रहा। अब लेखक उनको देखकर क्या सोचते हैं कि इनके अंदर इतना साहस और बलिदान है, इनका साहस और बलिदान जो गांधी जी की क्रांति है, उसमें अगर वो प्रयोग होता तो उसका सही प्रयोग होता। इस बस को चलाने में ये अपना साहस और बलिदान जो वेस्ट कर रहे हैं, व्यर्थ कर रहे हैं, ये इसका सही उपयोग नहीं हो रहा। इससे तो किसी क्रांतिकारी आंदोलन का नेता होना चाहिए था। अब वही उन्होंने सोचा लेखक ने कि इनको तो गांधी जी की तरह किसी क्रांतिकारी आंदोलन का नेता होना चाहिए था और आज़ादी में, आज़ादी की लड़ाई में इनको भाग लेना चाहिए था। अगर बस नाले में गिर पड़ती तो हम सब मर जाते और देवता बाहें पसारे उसका इंतज़ार करते कहते, वह महान आदमी आ रहा है जिसने एक टायर के लिए प्राण दे दिए, मर गया पर टायर नहीं बदला। अब इन्होंने जान के मज़े लिए। इन्होंने सोचा कि अगर हम कहीं किसी नाले में गिर गए या कहीं गिर गए और हम सब मर जाते हैं तो यमराज के जो दूत हैं देवता, यानी कि यमराज के जो दूत हैं यमराज, बाहें पसारे मतलब खुली बाहों से स्वागत करते हमारा, इसी सबसे पहले किसका स्वागत करते? हिस्सेदार साहब का। और वो सोचते यमराज कहते कि क्या महान आदमी है, इसने लोगों को तो पता होता है, अगर किसी को पता हो हमारे प्राणों का, प्राणों पर संकट बन रहा है तो कई उपाय करता है उससे बचने के लिए। पर यहाँ ये अजीब आदमी है जिसने एक बस के टायर के लिए अपने प्राण दे दिए, मर गया पर टायर नहीं बदले। यानी कि अपनी जबान पर रहा, इसने सोचा मैं बस जैसी भी है इसी के साथ गुजारा करूँगा। ये खुद तो मरा ही मरा, औरों को भी लेकर मरा, इसने बस के टायर नहीं बदले, चाहे इसको अपने प्राण ही क्यों नहीं देने पड़ गए। तो उन्होंने जान के कटाक्ष किया, जान के मज़े लिए। दूसरा घिसा टायर लगाकर बस फिर चल पड़ी। दूसरा टायर लगाया, स्टेपनी लगाई, पर वो भी घिसी हुई थी। अब हमने वक्त पर पन्ना पहुँचने की उम्मीद छोड़ दी। जिन्होंने ये सोचा था ना कि हम पन्ना से सतना जाएँगे, वहाँ से जबलपुर की ट्रेन में बैठेंगे, घूमेंगे और फिर वापस इसी रूट से वापस अपने घर सुबह तक पहुँच जाएँगे। अब जिन लोगों को उम्मीद थी, उन लोगों ने उम्मीद छोड़ दी कि उस समय पर पहुँच भी पाएँगे। पन्ना कभी ना पहुँचने की उम्मीद छोड़ दी। केवल उन्होंने उस समय पर पहुँचने की उम्मीद नहीं छोड़ी, पन्ना कभी पहुँचेंगे या नहीं, ये उम्मीद भी छोड़ दी। पन्ना क्या कहीं भी पहुँचने की उम्मीद छोड़ दी थी, लगता था ज़िंदगी इसी बस में गुजरनी है, अब सीधे इस लोक से प्रयाण कर जाना है। अब उनको लगा कि उन्होंने कहीं पे भी जाने की, पहुँचने की उम्मीद छोड़ दी थी, उनको लग रहा था हम इस बस में जा रहे हैं तो अब इस बस से केवल प्रयाण का मतलब होता है कि हम इस बस को छोड़कर केवल उस, इस लोक से दूसरे लोक यानी कि मृत्यु लोक में चले जाएँगे। मृत्यु इस मृत्यु लोक को छोड़कर हम उस भगवान के घर चले जाएँगे। मृत्यु लोक ये पृथ्वी है। इस पृथ्वी पर उसकी कोई मंजिल नहीं है। इस बस की कोई मंजिल इस पृथ्वी पर दिखाई नहीं देती थी, कोई लक्ष्य नहीं दिखाई देता था। हमारी बेताबी और तनाव खत्म हो हो गए।
अब जो उनको बेचैनी थी, वो भी खत्म हो गई और उनके मन में जो टेंशन थी, तनाव का मतलब है चिंता, तनाव जो था वो भी खत्म हो गया। हम बड़े इत्मीनान से घर की तरह बैठ गए। अब इन लोगों ने पहले तो चिंता कर रहे थे, मन में उलझन भी चल रही थी, बेचैन थे कि हम समय पर पहुँचेंगे, नहीं पहुँचेंगे, ज़िंदा पहुँचेंगे या मरकर पहुँचेंगे। पर अब इन्होंने सारी चिंताएँ और सारी चीज़ें जो थी वो छोड़ दी। अब ये बड़े इत्मीनान मतलब तसल्ली से ऐसे बैठ गए जैसे घर में बैठे हों। चिंता जाती रही, हँसी मज़ाक चालू हो गया। अभी हँसी मज़ाक में डूब गए, इन्होंने सोचा जितनी चिंता करेंगे उतना ज़्यादा हमारा दिमाग खराब होगा, उतना ज़्यादा हम डरते रहेंगे। उन्होंने चिंता छोड़ दी और अपना ध्यान बटाने के लिए आपस में हँसी मज़ाक शुरू कर दिया। तो देखा बच्चों, आपने इस पाठ के द्वारा हरिशंकर परसाई जी ने सरकारी नीतियों और सरकारी कार्य प्रणालियों पर एक सवाल उठाया है कि क्यों नहीं वह अपना सिस्टम अपने तरीके को सुधारते और सुधार लाकर उसमें लोगों को अच्छी सेवाएँ देते। अब बस का, सरकारी बस थी, उसका काम था लोगों को सेवाएँ देना, पर अगर इस प्रकार की बस में सफ़र करेंगे तो प्राणों का संकट है और हैरानी की बात यह है कि जो लोग इसकी दशा को जानते हैं, जो लोग जानते हैं कि हमारे सिस्टम में गलत काम हो रहे हैं, वो भी उसको बदलने की कोशिश नहीं करते, वो भी उसके साथ समझौता करने की कोशिश करते हैं, फिर चाहे उसमें किसी की जान क्यों ना चली जाए। तो इस पाठ के द्वारा हरिशंकर परसाई जी ने ये जो व्यंग किया है और उनसे एक तरीके से उनको बदलने के लिए प्रेरित किया है कि अब समय आ गया है, आप सरकारी नीतियों को बदलें। तो मैं उम्मीद कर रही हूँ आपको यह पाठ ज़रूर समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।